इंजिनियर परिमल पांडे जी जिनका हाली में सेलेक्शन ससी जाई की थुरू CPWD में हुआ है इनकी आल ओवर्ट इंडिया रांक जो रहने वाली पहली है तो जो बच्चे प्रिप्रेशन नहीं कर पाते हैं वह ऐसा वाल चार्ट लगा सकते हैं जो कि आप आज कल बहुत ही मार्केट में अब लेवल है यह जो हमाई तरफ चार्ट लगा हुए यह इंग्लिस में रहने वाला है इसके अलावा आप और कौन से एक्जाम आपने दिया ह तो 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 जाना चाहेंगे अपने कहां से सुरूखी कहां से कहां से स्ट्रीड में टेरिल कोचिंग वह आपने जो जाना चाहेंगे तो लगातार तीन इंजाम क्वालिफाई किया एंड अ आप लोग अगर से स्टेट एक की तैयारी करना चाह रहे हैं तो इसमें आने केडिमी पर बहुत ही बहुत ही बहुत इन ओफर चला है जिस जो 25 माई 2022 तक ही वैलिट रहने वाला है इसमें अगर आप एक साल का स्ट्री मंत का और अगर आप दो साल का लेते हैं तो चार मंत का आपकोokeeSidir मिलने वाला है अभी 25 तारी के पहले पहले आज आप इंडोल करना चाहते हैं इंडोल करने के लिए आपको लिंक दिया गया उससे किलिक करेंगे वहां से आप इंडोल कर सकते हैं element हों वहांसे आपकोई कोड पूछा जाय icon तो आप वहां पर exist कर कते हैं EGO 10 code यूज़ करके आप उसमें enroll कर सकते हैं तो 25 माई के पहले पहले enroll कर लेंगे तो आपको 3 मंत का और 2 साल कर लेंगे तो 4 मंत का आपको free मिलने वाला है लगबग 3,000 रुपए तक कि इसमें आपको बचत होने वाले हैं तो बहुत ही 29 ओफर हैं तुरंट क्लिक करके आप इस ओफर को ले सकते हैं अगर आप आररवी जेए की तैयारी करना चाहते हैं तो उसका भी ओफर चल ला है लास्ट कुछ दिन बचे हुए हैं करेंट प्राइस हाइक होने वाले हैं ज्यादा होने वाले हैं अभी अठाय परसंद तक भी बचत आपकी होने वाली है तो आप उस क्लिक करके उसे भी ज्याइन कर सकते हैं कोड यूज कर सकते हैं और एक खुशकबिर होने वाली है मेकैनिकल इस्टुडेंट के लिए जैसा कि आप जानते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज जाइए और वहाँ देखिए कि कैसे वीडियो बनी होगी है क्या उन्होंने बता है आज हमाई साथ मौझूद है इंजिनियर परिमल पांडे जी जिनका हाली में सेलेक्शन SSCJ की थुरू CPWD में हुआ है इनकी All Over India rank जो रहने वाली पहली है EWS में अगर टोटल rank देखी जाए तो 27 rank रहने वाली है तो बहुत सी बाते करेंगे बहुत साहाई questions रहेंगे बहुत लड़कों का इछली बात डाउट था कमेंट था कि सर डिप्लोमा इस्टुडेंट को नहीं ले आते हैं अब बीटेग वाले कमेंट करेंगे कि सर बीटेग वालों को इंटर्वी लेकर आए क्योंकि आज हमाई साहाई मौजूद है वह भी डिप्लोमा स्टुडेंट ही है तो सब्सक्राइब बहुत स्वागत है परिमल जी आपका हमाई चैनल पर तो सब्सक्राइब हम इनका बेसिक इंट्रोड़क्शन जानेंगे वह कहां से बिलॉन करते हैं स्कूलिंग और डिप्लोमा इन्होंने कहा से किया है हमने स्कूलिंग मतलब अपना हाई स्कूल अपन स्टेडी माटेरियल कोचिंग्जो अगरे आपने जोईन किया वह जाना चाहेंगे कुचिंग मेटेरियल के लिए हमने अपना सेल्फिस्टेडी प्रिपरेशन किया हुआ है उसके बाद मेंस के लिए हमने रखान रजासर के बैसमेट में हम थे 2018 में पीर हमारा प्री में नह हो पाया 2020 में यह CPWD मिला हुआ तो क्या स्कोर रहें आपके प्री और मेंस में टोटल स्कोरिंग कितना रहा आपका प्री में मारा 117 था और मेंस में 206 था टोटल 323 तो हम बुक्स के बारे में जानना चाहेंगी कि कौन-कौन सी बुक्स आप पढ़ाई के दोरान पढ़ते थे प्री के लिए तो एस संद की है वो और गुपता एंड गुपता की है उसके बाद आर अगोर भी थोड़ा सा पढ़े थे उसके बाद यूथ पब्लिकेशन की आती है फिर अपने मतलब जो बिल्डिंग माटेरियल यह सब सारी चीज़ें जो क्लासेस में पढ़ाई जाती थ तो आपने बताया कि आपका यह तो हम पहले जानना चाहेंगे कि पहला टेम्ट आपका कौन सथा और क्या स्कोरिंग रही थी आपकी और क्या सीखा आपने उस एक्जाम से था दोज़ार अठारम हमारा पहला था उसमें प्रक्स असी मार्फ ऐसी नवब्बे के आसपर संकर एक्जेक्ट आइडिया नहीं है उसके बाद 19 में दिया हुआ है निस में भी 323 टोटल मार्स थे उसका हम को आइडिया नहीं है इसका हमने बताई दिया तो लगबग आपके 323 मार्च थे तो 323 मार्च पर इनका इनके cpwd मिल गया है तो आप लोग को भी cpwd मिल सकता है अगर आप डिप्लोमब स्टुडेंट हैं तो हम यह जानना चाहिए नोट्स होती है जो कोचिंग वाले बनाते हैं एक सब्सक्राइब किया जिसमें नोट्स या सब्सक्राइब बनाए हो प्री के लिए हमने सब्सक्रा प्राम देते थे उससे पता चलता था कि क्या आता है क्यूसर में कि स्कूर्स रेज़िट इते जित्ता यादा इस्लाइब अच्छे मेंटेरियर मिले उसी हिसाब से प्रिपरेस्ट मतली प्री ज्यादा कठीं था इसलिए थोड़ा थान लगा ज्यादा उसमेंसर दो प्रैक में नंबर तो थोड़ा कम आया नंबर 23 23 ही था उस समय की मेरिट थोड़ा जादी थी इसलिए दिख्कत हो गई इसमें जो है नंबर वाई सेमें 323 लेकिन इस बार के मेरिट लो गई है आपने बताया कि आपने टेस्ट बुक यूज किया है अपनी जर्णी के दवराद तो जब आप टेस्ट देते थे तो नंबर कम या जाता आते रहे होंगे कितना नंबर आते थे और अगर आपसे कुछ गलतिया होती थी नंबर कमाते थे तो उसके कैसे आपने सीख लिया उससे तो गलतियों से तो सीख मिलती है यह तो है हम जब मतलब जो कुछ नंपरेक्टिस करते थे उसमें प्राक्स 80% के एकुरेसी रहती थी मतलब जो दस दस नंबर बीच नंबर वाला टेस्ट था उसमें थे उसका सीथा सीदा सौलेशन टेस्ट बुक का सलेशन का चाशा होता है तो वह बहुत अच्छे लागां को वहांसे के लिए काफी हर्प मिली है जो बच्चे देख रहे हैं आप लोग टेस्ट बॉक को फालो करिए मैं लगाता तीन साल से बताता चला रहा हूँ बहुत ल ओर जाएंगे वहां सारी मिल जाएगे इसके लावा आप और कौन कौन से एक्जम आप ने दिया है और कहां-कहां तक स्वाइब क्वैंब हो ना चाहिएंगा हमने कई सारे एक्जाम दिये यूपिपीशेयल का दिया और कई सारे एक्जाम दिये लेकिना हो पाया था जो सेलेक्षिन हुआ उसमें सबसे पहले NWDA में हुआ था उसमें कुछ पोश्ट से 12 थी तो उसमें नहीं हो पाया और उसके बाद का दिया हूआ है तो उसमें हो गया है उसके बाद 2019 का उससे पहले दिया था 2019 का उसमें नहीं हो पाई फाइनल में नहीं हो पाई लेकिन में क्वालिफाई थे तक हुआ और 2020 में यह हुआ है थे लगातार ती दि रिंजाम क्वालिफाई किया है n wda je में हो गया था बस डीवी में नहीं हो पाया उसके बाद सब्सक्राइब कर लिया थे बट उतना नंबर नहीं आ कि इनको कोई डिपार्ड़ मिल जब अगर यह बीटेक होते हैं तिनको भी आरो मिल गया होता है बट फिर से इनों ने महिनत की 2020 में और लड़के अभी पढ़ाई कर रहा है जो डिपलोम फस्टिया से कंडिया में है या बीटेक कर रहे हैं उनको क्या सलाह देने अभी से वह क्या चीज करें क्या चीज ना करें अभी से तो जो स्लेवर कराए गया पहले उसको आप कंप्लीट करिए उसके बाद ही अब ये से इसल्ड लगाए ये जो नहीं आरहा उसको फिर से पाणजेट को दे रहाए हैं फिर से नहीं आरहा फिर से उसको पढ़िए जो कुछ नए कंसिप्थ है उसको आप गैन करिए उसके बाद आप फूल लेंथ टेस्ट मॉक टेस्ट और रिवीजन ये सब जाली रखे रि पड़ते हैं कि अपना सॉट नोट्स काफी बढ़ी है उसके बाद जतना ही टेस्ट देंगे आप आपका रिविजन होता रहेगा जता टेस्ट तेंगे रिविजन कंप्लीट होता रहेगा कुछ भूलेगा नहीं ऐसा कुछ भूलने वाली जो दिक्कत होती है जैसे कि कुछ बच्चे कहते हैं कि हम पढ़ते हैं पिछला भूल जाता है फिर पढ़ते हैं फिर फिसला भूल जाता है उसका सबसे गड़ी है करेंगे तो जो बच्चे प्रिप्रेशन नहीं कर पाते हैं वह ऐसा वाल चार्ट लगा सकते हैं जो कि आजकल बहुत ही मार्केट में अबलेबल है यह हमाई तरफ चार्ट लगा हुए इंग्लिस में रहने वाला है मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि हैंडबुक किसके लिए क्या इंपॉस्टर यूज कर सकते हैं यूज की हैं यूज कर सकते हैं तो कई सारे विडियो अप्डेट लिएगा वहां से आपको तीर हो जाएगा हम आते हैं में क्या होता है दो गुटे का समय था 300 नंबर का वेपर होता है तो राइटिंग इसकिल इंपोर्टेंट है कितने इसबीड से लिखना चाहिए एक क्रूएसी का इसे दिखना चाहिए राइटिंग से प्रक्राइट में करना है और प्रेप्वर्ड निटेस्ट य ज्यादा important जैसे जैसे तीन question ले लिए उसको 30 मिनट में करना है चालिस मिनट में कुछ ऐसा fix करके आप निमेरिकल निमेरिकल को फास्ट केजिए calculation में mistake ना होने पाए उसके लिए calculator बहुत सही चलाना आना चाहिए एक्स नाइन एक्स है वह उससे बढ़ियां मिलता है फायदा और जितना ही ज्यादा question प्रेक्टिस करेंगे आप ज्यादा कि निमेरिकल निमेरिकल पर दोराई यह थेयरी थेयरी भी आ रहे है इसमें 40% तक प्रक्स थेयरी का वेटेज हो गया है तो थेयरी थेयरी आप लाज समय में दोरा सकते क्योंकि वह भूलने का chances रहता है और पॉइंट वाइज आप लिखेंगे थेयरी तो वह सबसे अच्छ सोला के पास आउट हैं दोवाजार बाइस लग चुका है से साल की जर्णी इतना टाइम देना तैयारी को लेकर तो कभी-कभी डी मोटिवेशन आता होगा तो उसमें एक मोटिवेशन कैसे आपने जर्नेटिक कि इतनी लॉंग जर्णी आपने तैयारी कर पाया यहां तक मैं समर ट्रेनिंग हमने लाबास से ही किया हुआ तो वहां पर आया थे तो वहां के यहीं कापी अच्छा ट्रीट किये तो उस समय हमको लगा कि यह पोस्ट कापी अच्छी है उसी समय हमकर हमारा यह डीम था कि सीपीड़व्लूडी में जर्णी के लिए उसके लिए और लगवग तिंचार एक्जाम आप क्वालिफाइब किये हैं लॉंग जर्णी रहे आके और इसके अलावा हम एक्टी जाना चाहेंगे कि कितने एक्जाम लगवग आप दिये चुके हैं अगर आप बता जाएंगे सरकल में दस बीस तीस चालिस के अप्रोक्सिमेट तो कि आप एक्जाम देते रही है डी मोटिवेट ना रहिए राइटिंग इसकिल सारे में बता दिया को प्री के लिए अब कि पैटर्ण थोड़ा चेंज हो रहा है तो पयो होते हैं थोड़ा लेंदी कोश्चन पूछ जा रहे हैं तो अब के इंजाम के पैटर्ण बच्चे तैयारी कैसे करने चाहिए लेंदी कुश्चन है अगर तो वह तो सब को सबके लिए है अगर कांसेप्ट ठीक है तो जैसे यूपी टॉपलसी में कहा है कि लिखता लंबा कुश्चन है लेकिन उसका आंसर जो है बहुत आसानिस निकाल सकते हैं तो यह सब ट्रिक जो है आप जितना ज्यादा कुश्चन प्रेक्टिस करेंगे उसी से गेंट कर पाएंगे और प्रिविश जाता है किस तरह से इसको सॉल्व किया आता है क्या सब सारी चीज अप्रेश्चन कर सकते हैं इससे पहले किसी बच्चे का कमेंट है कि सर कोचिंग कहां पर है तो दिन जीनियर सब सिविल ब्रांच महां पर हड़ गया है अब वही कोचिंग के नाम से लाहवाद में चलती है सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके अलावा हम यह जानना चाहेंगे कि रिवीजन के दौरान डिस्ट्रेक्शन भी आते हैं सब्सक्राइब करने से योगा करने से योगा हो गया फिर आपका जो भी ऐसे कुछ लोगों का होता है कि बैडमिंटन केलना या समतिंग कुछ कर सकते हैं तो सुबह सुबह उटके अन्रों मिलों करना इस्टार्ट कर दिजिए सब्सक्राइब कर सकते हैं यह याद करने का सबसे अच्छा ट्रीक है अगर अब सुबह सुबह कर रहे हैं बहुत लोग स्टार्ट कर देंगे कल से मुझे मालूमें एक अक्तिव बंद कर देंगे यह अगर लगातार आप कर रहे हैं अगर आप लगातार करेंगे तो बहुत अच्छा लगा परिमल्जी आपको साथ इंटर्व्यू करके जल्द हम एक प्लान कर रहे हैं कि हम एक सेशन लेकर आएंगे जो की पेड़ सेशन होगा जिसमें चारे एक टॉपर्स रहेंगे और लगभा बीस से पतीज नहीं सभी स्टूडेंट को इन्वाइड के जाएगा लिंक के दिया जाएगा जूब मीटिंग के थूरू डायक्ट आप कनवर सेशन कर सकते हैं तो यह वीडियो का इसा लगा कमेंट करके बताएगा इस वीडियो का टार्गेट देते हैं और अगर आप दिलवा देते हैं तो नेक्स्ट इंटरूप फिर से एक CPWD कंडिडेट का हम लेकर आएंगे नहीं तो हम फिर MESBR ओका लेकर आना स्टार्ट कर देंगे तो कमेंट करके बताएगे कौन से लाइंग परिमल जी की आपकी अच्छी लगी और दुबार आपका मिलना चाहेंगे सारी चीजे तो थ टाथ देकन लिकले खिर निवार थेंक़ जी करेंगे निवारा थेंक्यू से आपका अधिकलाँ